मैं अब आपसे कृषि सुधारों के बाद बोले जा रहे सबसे बड़े झूठ के बारे में बात करूंगा। बार बार उस झूठ को दोहराया जा रहा है, जोर जोर से बोला जा रहा है, जहां मौका मिले वहां बोला जा रहा है, बिना सिर पर बोला जा रहा है। जैसे मैंने पहले कहा था, स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट को लागू करने का काम हमारी ही सरकार ने किया। अगर हमें MSP हटानी होती तो स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट लागू ही क्यों करते भाई? आपने भी नहीं की थी, हम भी नहीं करते। तो हमने तो ऐसा नहीं किया, हमने तो लागू की। दूसरा, ये हमारी सरकार MSP को लेकर इतनी गंभीर है कि हर बार बुवाई से पहले MSP की घोषणा करती है। इससे किसान को भी आसानी होती है, उन्हें भी पहले पता चल जाता है कि, कि इस फसल पर इतनी MSP मिलने वाली है। वो कुछ बदलाव करना चाहता है तो उसे सुविधा होती है। साथियों, छह महीने से ज्यादा का समय हो गया जब ये कानून लागू किए गए। ये कानून तो लागू हो चुके थे, छह महीने पहले हो चुके थे। कानून बनने के बाद भी वैसे ही MSP की घोषणा की गई जैसे पहले की जाती थी। कोरोना महामारी से लड़ाई के दौरान भी ये काम पहले की तरह किया गया। MSP पर खरीदी भी उन्हीं मंडियों में हुई जिनमें कानून बनने से पहले होती थी, कानून बनने के बाद भी वही हुई। अगर कानून लागू होने के बाद भी MSP की घोषणा हुई, MSP पर सरकारी खरीदी हुई, उन्हीं मंडियों में हुई, तो क्या कोई समझदार इस बात को स्वीकार करेगा कि MSP बंद हो जाएगी? और इसलिए मैं कहता हूं, इससे बड़ा कोई झूठ नहीं हो सकता, इससे बड़ा कोई षड्यंत्र नहीं हो सकता। और इसलिए मैं देश के प्रत्येक किसान को ये विश्वास दिलाता हूं कि पहले जैसे MSP दी जाती थी वैसे ही दी जाती रहेगी। MSP न बंद होगी न समाप्त होगी। साथियों, अब मैं आपको जो आंकड़े दे रहा हूं वो दूध का दूध और पानी का पानी कर देंगे।
पिछली सरकार के समय गेहूं पर MSP थी चौदह सौ रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार प्रति क्विंटल गेहूं पर उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय धान पर MSP थी तेरह सौ दस रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार प्रति क्विंटल धान पर करीब अठारह सौ सत्तर रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार में ज्वार पर MSP की MSP थी पंद्रह सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार ज्वार पर प्रति क्विंटल छब्बीस सौ चालीस रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय मसूर की दाल पर MSP थी उन्नीस सौ पचास रुपये। हमारी सरकार प्रति क्विंटल मसूर दाल पर इक्यावन सौ रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय चने पर MSP थी इकतीस सौ रुपये। हमारी सरकार अब चने पर प्रति क्विंटल इक्यावन सौ रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय तूर दाल पर MSP थी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड तैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार तूर दाल पर प्रति क्विंटल छह हजार रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय मूंग दाल पर MSP थी पैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार मूंग दाल पर करीब बहत्तर सौ रुपये सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपये MSP दे रही है। साथियों, ये इस बात का सबूत है कि हमारी सरकार MSP समय समय पर बढ़ाने को कितनी तवज्जो देती है, कितनी गंभीरता दे देती है। MSP बढ़ाने के साथ ही सरकार का जोर इस बात पर भी रहा है कि ज्यादा से ज्यादा अनाज की खरीदारी MSP पर की जाए। पिछली सरकार ने अपने पांच साल में किसानों से लगभग सत्रह सौ लाख मैट्रिक टन धान खरीदा था। ये आंकड़े याद रखना। हमारी सरकार ने अपने पांच साल में तीन हजार लाख मैट्रिक टन धान किसानों से MSP में खरीदा, करीब करीब डबल। पिछली सरकार ने अपने पांच साल में करीब पौने चार लाख मैट्रिक टन तिलहन खरीदा था। हमारी सरकार ने अपने पांच साल में छप्पन लाख मैट्रिक टन से ज्यादा MSP पर खरीदा है।
अब सोचिए, कहां पौने चार लाख और कहां छप्पन लाख। यानी हमारी सरकार ने न सिर्फ MSP में वृद्धि की, बल्कि ज्यादा मात्रा में किसानों से उनकी उपज को MSP पर खरीदा है। इसका सबसे बड़ा लाभ यह हुआ है कि किसानों के खाते में पहले के मुकाबले कहीं ज्यादा पैसा पहुंचा है। पिछली सरकार के पांच साल में किसानों को धान और गेहूं की MSP पर खरीदने के बदले में तीन लाख चौहत्तर हजार करोड़ रुपए मिले थे। हमारी सरकार ने इतने ही साल में गेहूं और धान की खरीद करने किसानों को आठ लाख करोड़ रुपए से ज्यादा दिए। साथियों, राजनीति के लिए किसानों का उपयोग करने वाले लोगों ने किसान के साथ क्या बर्ताव किया, इसका एक और उदाहरण है दलहन की खेती। 2014 के समय को याद कीजिए, किस प्रकार देश में दालों का संकट था। देश में मचे हाहाकार के बीच दाल विदेशों से मंगाई जाती थी। हर रसोई का खर्च दाल की बढ़ती कीमतों के साथ बढ़ रहा था। जिस देश में दुनिया में सबसे ज्यादा दाल की खपत है, उस देश में दाल पैदा करने वाले किसानों को तबाह करने में इन लोगों ने कोई कसर नहीं रखी थी। किसान परेशान था और वो मौज ले रहे थे, जो दूसरे देशों से दाल मंगवाने के काम में उनको मजा आता था। ये बात मैं मानता हूं कि कभी कभी कभार प्राकृतिक आपदा आ जाए, अचानक कोई संकट आ जाए, तो विदेश से दाल मंगवाई जा सकती है, देश के नागरिकों को भूखा नहीं रखा सकता। लेकिन हमेशा ऐसा क्यों हो? साथियों, ये लोग दाल पर ज्यादा MSP भी नहीं देते थे और उसकी खरीद भी नहीं करते थे। हालत ये थी कि 2014 से पहले के पांच साल, उनके पांच साल, उन्होंने सिर्फ डेढ़ लाख मैट्रिक टन दाल ही किसानों से खरीदी।
डेढ़ लाख मैट्रिक टन, ये आंकड़ा याद रखिए भाइयों बहनों, सिर्फ डेढ़ लाख मैट्रिक टन दाल खरीदी। जब 2014 में हमारी सरकार आई तो हमने नीति भी बदली और बड़े निर्णय भी लिए। हमने किसानों को भी दाल की पैदावार के लिए प्रोत्साहित किया। भाइयों और बहनों, हमारी सरकार ने किसानों से पहले की तुलना में 112 लाख मैट्रिक टन, मैं दोबारा बोलता हूं, 112 लाख मैट्रिक टन दाल MSP पर खरीदी। सोचिए, डेढ़ लाख उनके जमाने में, वहां से हम सीधे ले गए 112 लाख मैट्रिक टन। उन लोगों ने अपने पांच सालों में दाल किसानों को, दाल पैदा करने वाले किसानों को कितना रुपया दिया? साढ़े छह सौ करोड़ रुपये। हमारी सरकार ने क्या किया? हमने करीब करीब पचास हजार करोड़ रुपए दाल पैदा करने वाले किसानों को दिया। कहां 600 करोड़, कहां पचास हजार करोड़। आज दाल के किसान को भी ज्यादा पैसा मिल रहा है, दाल की कीमतें भी कम हुई हैं, जिससे गरीब को सीधा फायदा हुआ है। जो लोग किसानों को न MSP दे सके, न MSP पर ढंग से खरीद सके, वो MSP पर किसानों को गुमराह कर रहे हैं।